Lord Krishna Naman everybody. Dear student, sound need a medium to travel. Sound को एक मीडियम की ज़रूरत पड़ती है, माध्यम की ज़रूरत पड़ती है। बिना माध्यम के sound एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल नहीं कर सकता। Sound travels through air, water and can also travel through solids such as woods, steel and bricks wall. तो sound को ट्रेवल करने के लिए एयर, वाटर यानी कि पानी और वायु की ज़रूरत होती है। And can also travel through solid. Sound जो है ठोसों के माध्यम से भी, जैसे कि लकड़ी, स्टील और घर की दीवारें, इनमें भी ट्रेवल कर सकता है। The sound need a material medium to travel, यानी कि sound को एक माध्यम की ज़रूरत है, मटेरियल मीडियम की ज़रूरत है ट्रेवल करने के लिए। The speed of sound is however not constant, यानी कि जो स्पीड होती है, जो चाल होती है, sound की जो चाल होती है वो कांस्टेंट नहीं होती, स्थिर नहीं होती इन डिफरेंट मीडियम, अलग-अलग माध्यम में। दैट्स मीन्स अलग-अलग माध्यम में अलग-अलग इनकी स्पीड होती है। Sound wave move better through densely pack matter. Sound wave बहुत अच्छे से, बहुत तेज़ी के साथ मूव करते हैं यदि वो डेंसली पैक मैटर से ट्रेवल करते हैं, जस्ट लाइक सॉलिड। अब कोई बहुत अच्छा सॉलिड, जैसे आपने देखा कि हम बचपन में देखते थे कि कोई ट्रेन आ रही है तो ट्रेन की पटरियों पर अपने कान लगाकर उसकी ध्वनि सुन लेते थे। अगर ट्रेन दो किलोमीटर, एक किलोमीटर की दूरी पर है तो हमें पता चल जाता था कि हाँ ट्रेन आ रही है। क्यों? उसका sound जो है आ, उस पटरी के माध्यम से हमारे कानों में पहुंचता था और हम फील कर लेते थे कि हाँ ट्रेन आने वाली है। तो hence sound wave travel better through solid, यानी कि यहाँ पर जो sound है वो सॉलिड में बेटर तरह से ट्रेवल करता है। If you ever put your ear on railway track, अगर आप अपने कानों को रेलवे ट्रैक पर रखते हैं, you will be able to hear the sound of the train travelling on the rail at a far away distance. तो वही बात जो हमने आपको बताई कि कोई भी ट्रेन आपको, ट्रेन का आना आपको यहाँ पे ट्रेवल करते हुए आपको सुनाई देगा, फील करेगा अगर वो दूर दूरी पर है। You will not hear this in air, आप इसे एयर में नहीं सुन सकते, लेकिन ये कहाँ पे आ, सुन सकते हैं आप? Densely packed matter just like iron, इसमें आप सुन सकते हैं, है ना। Sound travel slower when you move higher up in atmosphere Where the air is thin तो sound धीमे हो जाता है, sound की गति धीमे हो जाती है जब हम ऊंचाई पे पहुँच जाते हैं, वातावरण की ऊंचाई पर। तो जहाँ एयर is thin यानी कि एयर की कंसंट्रेशन कम है, एयर पतली है ऐसा तो नहीं बोल सकते, लेकिन एयर की कंसंट्रेशन कम है, वहाँ के एटमॉस्फेयर में एयर के पार्टिकल कम हैं, गैसों के पार्टिकल कम हैं, गैसों का दबाव कम है, ठीक है। Sound wave would not travel at all in absence of matter. तो sound वेव जो हैं ट्रेवल नहीं कर सकती यदि एब्सेंस ऑफ मैटर, कोई मैटर नहीं है, कोई माध्यम नहीं है, कोई मीडियम नहीं है, वैक्यूम में sound वेव ट्रेवल नहीं करेंगी। This is why you can not hear anything in space. आप स्पेस के अंदर कुछ नहीं सुन सकते because there are किसी भी तरह का एनीबडी एटमॉस्फेयर are absent, वहाँ पर किसी भी तरह का एटमॉस्फेयर नहीं होता, वहाँ कोई भी गैस नहीं रुक पाती। अब आप सोच रहे होंगे कि सर आपका जो स्पेस होता है उसमें कोई भी गैस क्यों नहीं रुक सकती, क्योंकि हर एक पार्टिकल इसके वेलोसिटी से ज़्यादा की स्पीड में वहाँ रहता है, मतलब वहाँ पर हर किसी का पलायन हो जाता है, पलायन इसके वेलोसिटी, पलायन वेग। पलायन वेग का मान बहुत अधिक है हमारी पृथ्वी पर, 11.2 kilometre per second. That's means यदि हम किसी भी पार्टिकल को 11.2 की स्पीड से फेंक दें तो वो दोबारा पृथ्वी की सरफेस पे नहीं आएगा। ध्यान रखना प्यारे विद्यार्थियों, आप कल को साइंटिस्ट बनेंगे और देश के लिए बहुत सारे परीक्षण करेंगे। आप बहुत सारे सैटेलाइट्स जिनको हम यहाँ से जो मूव अप करेंगे, उन्हें जो एनर्जी देंगे, इनकी अगर हम स्पीड की बात करें तो 11.2 किलोमीटर पर सेकंड की हाई स्पीड से ये लोग ये चलते हैं। That's means एक सेकंड में आपके ग्यारह किलोमीटर एरिया पार कर जाते हैं, इतनी हाई स्पीड। अब आप सोच रहे होंगे कि सर अगर इतनी स्पीड एटमॉस्फेयर में रहेगी तो, तो चाहे कुछ भी हो जल जाएगा फ्रैक्शन के द्वारा। तो ध्यान रखना, बात तो सही है कि जल जाएगा, लेकिन हम उसका जो आउटर सरफेस बनाते हैं वो आ, मतलब आ, ऐसे पदार्थों से बनाते हैं जो जले ना, मतलब जो आ, आ, मतलब विद्युत रोधी हो, जो कि ताप रोधी हो, ताप उसमें ताप मतलब टेम्परेचर को कंट्रोल करने वाला हो, है ना। तो जितने भी आपकी सैटेलाइट वगैरह भेजी जाती हैं तो वो ऐसे ही सबस्टेंस से बने होते हैं। This is why you can not hear anything in space which is a vacuum. तो वैक्यूम होता है स्पेस में, इसलिए हम सुन नहीं पाते। In vacuum there are no particles, vacuum में कोई भी पार्टिकल नहीं होता, कोई भी एटमॉस्फेयर नहीं होता। That will vibrate and transmit the sound, जो कि वाइब्रेट हो सके और sound ट्रांसमिट कर सके। स्पीड ऑफ sound, अगर हम स्पीड sound की स्पीड की बात करें तो sound travel at a speed of 5180 metre per second. तो sound की जो स्पीड होती है 5180 मीटर पर सेकेंड होती है। थ्रू स्टील 1498, एक हज़ार चार सौ अट्ठानवे स्टील में होती है metre per second. Through water तीन सौ चालीस metre per second through in water, यानी कि एक सेकेंड में 340 मीटर की जो डिस्टेंस ट्रेवल कर सकते हैं वाटर के अंदर। Anything that travels faster than the speed of sound is said to travel at supersonic speed. तो जो sound की स्पीड से तेज़ चल सकता है उसे हम सुपरसोनिक स्पीड कहते हैं। आप भी सुनते होंगे सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल, हमारे देश ने एक नया परीक्षण कर दिया, सुनते हैं ना, काफ़ी अच्छा लगता है जब हमारा देश डीआरडीओ, हमारा, हमारे देश का जो डीआरडीओ है, तो जब नई नई मिसाइल लॉन्च करता है, अभी आपका नाग मिसाइल, अग्नि मिसाइल है ना, ये सारी की सारी सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स हैं। ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में भी आप जानते होंगे, है ना, तो वो भी हमारे देश की क्रूज मिसाइल है, जिसे भारत और रसिया का एक मिला जुला उपक्रम था ब्रह्मोस, यानी कि ब्रह्म मतलब भारत और बाद में है ब्रह्मोस मतलब रसिया। तो बहुत अच्छी मिसाइल्स हैं और air to air, air to land कहीं पे भी अटैक करने में सक्षम है। और आपके जो नए फाइटर जेट खरीदे गए हैं, राफेल के बारे में आपने सुना होगा, तो वहाँ पे भी उसे प्लांट किया गया है। देश की सुरक्षा में इसका अहम योगदान है। हमने अपने आ, कुछ पड़ोसी मुल्कों को, वियतनाम वगैरह को ये सेल भी किया है। हमारे देश ने काफ़ी मोटी रकम कमाई है इससे, है ना, आप जानते हैं।